हमने इससे पिछले मॉडियूल में तीन तरह के एक्सपेरिमेंटल डिजाइन्स का जिकर किया प्री एक्सपेरिमेंटल कौजी एक्सपेरिमेंटल और जो ट्रू एक्सपेरिमेंटल डिजाइन्स हैं और फिर उनके साथ जिमनन फ्रेक्टोरियल डिजाइन्स का भी जिकर था अब हम देखते हैं कि जिनको हमने pre-experimental design कहा था यानि जिसमें ना तो random allocation of individual to groups होती है और ना ही कोई control group पाया जाता है तो इस तरह के कितने design हमारे पास experimental research में हैं आपकी slide पे तीन designs नजर आ रहे हैं इस तरह के जिनमें one short case study, one group pre-test, post-test design और static group comparisons है एक सवाल जो अमूमन जेन में आता है कि अगर हमारे पास true experimental designs हैं और हम समझते हैं कि वो सबसे बेहतर होते हैं तो फिर हमें क्या जरूरत है pre-experimental designs की या quasi-experimental designs की हम कुछ ऐसी situations हमें अपनी studies में face करनी पड़ती है research में जहां पे ये करना मुम्किन नहीं होता कि आप वहां पे कोई pre-test ले सके आप वहां पे कोई control group बना सके ऐसी situation होती है जहां पे हमें उस situation में research करते हैं ये option नहीं होती कि हम experimental group के लोगों की random assignment कर सके possible ही नहीं होता तो हमें in designs को वहां इस्तमाल करना पड़ता है अगर हमें in design के साथ मौजूद limitations का पता होगा तो हम अपनी results की interpretation और design के इस्तमाल के वक्त जो खराबियां पैदा होंगी उनको handle करने की बेहतर position में होंगे वसलिए इसमें आप देखिए one short case study है इसके अंदर ना तो कोई pre test लिया जाता है एक single group होता है और उस single group का आप सिर्फ post test ले सकते हैं याई intervention हो चुकी हुई है जो change आनी थी आच चुकी हुई है अब आप intervention से पहले का measure नहीं ले सके intervention के बाद आप एक measure ले ले लेते हैं जिसको post test कहते हैं और नहीं आप इसके अंदर कोई control group बना सके थे ताके आप जितनी change आपकी intervention के नतीजे में post test में नजर आ रही है आप उसको attribute कर सकें कि ये सारी change इस intervention की वज़ा से है ऐसा certain करने के लिए control group चाहिए था वो भी हम इसमें नहीं बना सके हुई तो ऐसी situation जहां आप किसी ऐसे मामले में फस जाएं तो ये बड़ा वीक सा design है लेकिन at times इसका इसका इस्तमाल करना पड़ सकता है इस तरह one group pre test post test design इसमें सिरु लफ़ one group है जो इसको pre experimental बनाता है यानि इसके अंदर आपने एक group select किया उस group को कोई treatment दी treatment देने से पहले उनका pre test भी लिया treatment देने के बाद post test भी लिया लेकिन आपने कोई control group इसमें नहीं बनाया तो अब आप जो intervention के बाद pre test और post test के scores में फरक आया है आप ये claim करना चाहते हैं कि ये मेरी intervention की वज़ा से आया है लेकिन उस दौरान में कुछ भी और हो सकता था जो आपके outcome को बदल देता इलावा आपकी intervention के कुछ भी और ऐसा हो गया हो तो आपके पास कोई तरीका नहीं है ये थाबित करने का कि ये जो change आप outcome में change आई है ये सारी की सारी आपकी intervention का नतीजा है और इसमें कोई और चीज शामिल नहीं है ये इस design की weakness है लेकिन इसमें simple एक बात ये है control group नहीं है pre test हो गया post test भी हो गया और random assignment of individuals to group भी नहीं या कि आपने जो लोग मुन्तखिब किये थे अपने experiment के लिए वो randomly उस group में assign किये गया हूं ये भी आप नहीं कर सके वो तो इन तीनों में ही नहीं है random assignment तो इन तीनों designs में नहीं है इसी तरह static group comparisons है static से यह मराद यह है कि मैं कोई research करने जाता हूं तो मैं जिस इदारे में य उनने का कि आपके पाई हमारे group बने में आप इन में से कोई group लेके आप अपनी research कर सकते हैं सो static group से मुराद है मुझे already एक बना बनाया group मिला दो group मिले जो मुझे चाहिए थे लेकिन मैं उन में random assignment नहीं कर सकता था कि इस अपने group के लिए लोग खुद मुन्त मुन्त नहीं क कर सकता था बलके मुझे बने बनाया group के साथ वो research करनी पड़ी तो ऐसी सूरतहाल में जब random assignment ना की गई हो बने बनाया group लिए गया हो आपस में study के start से पहले एक जैसे थे या नहीं थे यह मुझे नहीं पता लहाजा मैं इस situation में जो study करूंगा तो बहुत design wise बहुत ज्याद structured या defined नहीं होगी ऐसी situation को आप कहते हैं static group comparisons या static group design है तो यह तीन design अमोमन हम pre-experimental research में इनको शामिल करते हैं क्योंकि यह experimental research की शरायत को उस तरह से पूरा नहीं कर रहे होते इलावा इसके के इन में एक manipulation of variable involved है